तो wealthsky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे Monday का ट्रेडिंग सेशन कैसा रह सकता है और Monday आपको कौन कौन से पॉइंट पे सावधान रहना है, कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल होंगे जहां जो ब्रेक होने के बाद मार्केट में एक अच्छा मूवमेंट आ सकता है और क्या 18,000 Monday को टच करेगा निफ्टी। ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट हम समझने की कोशिश करेंगे। चलते हैं जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ ऑप्शन चेन डाटा पे और समझते हैं यहाँ पे Monday का मार्केट कैसा रह सकता है। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको कुछ पॉइंट समझाए थे और कुछ चीज़ें बताई थी मैंने आपको जो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आई होगी। क्लियरली देख सकते हो ये मैंने आपको चैनल बना के मार्केट एट 11 में मैं 10:30 10:15 बजे ही पोस्ट कर दिया था क्लियरली कि जब तक हाई ब्रेक नहीं होता उसके ऊपर मार्केट कम से कम 5-10 मिनट सस्टेन नहीं करता, आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। नीचे आपके पास जो सपोर्ट मिलेंगे वो आपको 17,840 पे, 17,823 पे और 17,790 पे, ये सपोर्ट्स हैं सारे छोटे छोटे एरिया में जहाँ पे आपको मार्केट सपोर्ट देता हुआ दिखाई देगा। तो आपको एक साइड बेस का प्लान करना है, यहाँ पे कोई भी एग्रेसिवली बाइंग नहीं करनी है ना सेलिंग करनी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एग्जैक्टली जो लाइनें हमारी थी इन्हीं के अंदर ही मार्केट ने कामकाज किया है। अब Monday most important trading session रह सकता है क्योंकि Monday देखो पहली चीज़ ये है कि ये एक मंथली सीरीज़ है और मंथली सीरीज़ में अक्सर मार्केट क्या करता है, ट्रेंडिंग होने की कोशिश करता है आइदर the upside और आइदर the down side में। आज के दिन हमने ऑलरेडी कंसोलिडेशन देख लिया है क्योंकि देखा जाए गैप अप खुले, गैप अप खुलने के बाद हमने प्रॉफिट बुकिंग दिखाई और नीचे हमने जो सपोर्ट लिया है 17,824 पे सपोर्ट लिया है। यानी क्लियरली दिख रहा है 17,800 अगर ब्रेक होता है तो फिर चांसेस हैं कि यहाँ पे 100 से 150 पॉइंट का मूवमेंट डाउन साइड आ सकता है। और ऊपर भी अगर हम 17,950 निकालते हैं तो 50 पॉइंट का तो मूवमेंट सीधा सीधा 18,000 का है और अगर 18,000 के ऊपर सस्टेन किया तो फिर 18,100 तक भी बढ़ सकते हैं। तो आपको यही चीज़ निफ्टी के अंदर ध्यान में रखनी है। अगर देखा जाए तो ऊपर के लेवल पे आज मैं इसमें इंट्राडे में अगर देखा जाए तो 17,900 को ब्रेक करने के बाद आप देख सकते हो ये 17,900 को ब्रेक करने के बाद जो कि इसने करीब 11:50 के आसपास कर दिया था, फिर ये 17,900 के ऊपर नहीं निकला है। यानी क्लियरली इंडिकेशन है 17,900 के ऊपर आपको बाइंग करनी है। ये निफ्टी के कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में क्लियर किए हैं। अब चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे। तो ऑप्शन चेन डाटा समझते हैं। सबसे पहले एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। देखो कुछ लोग बोलते हैं जैसे कि मैंने मार्केट एट 11 का वीडियो डाला, उसके बाद लोगों ने ये चीज़ बताई कि सर आपने कैसे प्रेडिक्ट किया कि मार्केट कंसोलिडेट कर सकता है, ये लेवल इन लेवल के अंदर कामकाज कर सकता है, ऊपर हाई ब्रेक होगा तभी बाय करना है। देखो अगर आप ट्रेडर बनना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको अपनी ट्रेडिंग स्किल्स में यही चीज़ करनी है कि आपको हर दिन मार्केट को प्रिडिक्ट करना आना चाहिए। भले प्रिडिक्शन आपका गलत जाए कोई दिक्कत नहीं है, आपको कभी दूसरे के प्रिडिक्शन के हिसाब से काम नहीं करना है, ठीक है ना। मतलब आप वीडियोस देखते हो, आप उससे अपनी नॉलेज बढ़ा सकते हो, लेकिन आप उसको डायरेक्टली जाके मार्केट में अप्लाई नहीं कर सकते हो। क्यों नहीं कर सकते हो? क्योंकि उसके पीछे का एक रीज़न होता है, एक लॉजिक होता है, एक अंडरस्टैंडिंग होती है जो आपके को शेयर करी जाती है। मैंने आपको बताया कि इस लेवल के ऊपर बाय करना है, तो इस लेवल के ऊपर बाय करने के पीछे एक लॉजिक है, एक अंडरस्टैंडिंग है, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे बताया। बट वो लॉजिक आपको क्लियर नहीं होगा क्योंकि आपने मार्केट को उतना डीपली नहीं देखा है जितना मैंने देखा है, ठीक है ना। तो आपको हमेशा एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको अपना हर दिन का एक प्लान बनाना है। उस प्लान को पहले आप बनाओ, फिर चेक करो कि वो प्लान सही जा रहा है या नहीं जा रहा। तो दो ही कंडीशन होंगी, या तो वो सही जाएगा या फिर वो गलत जाएगा। यानी जो प्रेडिक्शन आपने किया कि मार्केट ऊपर जा सकता है, नीचे जा सकता है, साइडवेज जा सकता है, या तो वो सही जाएगी या गलत जाएगी। गलत के लिए हमारे पास हमेशा स्टॉप लॉस रेडी होना चाहिए और सही के केस में हमारे पास एक अच्छा प्रॉफिट होना चाहिए। ये थर्ड स्टेप आता है, यानी पहला आपने प्रिडिक्ट कर लिया, ठीक है, सेकंड आपने अप्लाई कर लिया और थर्ड आपकी प्रॉफिटेबिलिटी और लॉस की होती है, ठीक है। इसको आप करते रहो 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, भले आप पैसे डाल के ट्रेड मत करो, बट इसको करते रहो। मार्केट में कुछ ही सर्टेन कंडीशंस होती हैं, मार्केट ट्रेंडिंग होता है, साइडवेज होता है, वॉलेटाइल होता है, ये 3 कंडीशंस के अलावा मार्केट में कोई चौथी कंडीशन नहीं होती। तो आपको ये चीज़ हमेशा समझ में आनी चाहिए कि मैंने एक प्रिडिक्शन लिया है, उस प्रिडिक्शन पे मुझे काम करना है। क्योंकि जब लाइव मार्केट होता है तो ज़्यादातर लोगों के इमोशंस काम नहीं करना बंद करते हैं, मतलब जो सोच होती है वो काम करना बंद कर जाती है और फिर वो इमोशनली कह सकते हैं कि डिसीज़न लेना स्टार्ट करते हैं। लॉस हो रहा है तो सोचते हैं कि यार आज मैं इसको पूरे शाम तक रखूँगा, अगर लॉस होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं इसको रखूँगा, ज़रूर रखूँगा। पता लगता है वही ट्रेड सबसे ज़्यादा लॉस दे जाती है। तो वो चीज़ आपको यहाँ पे अवॉइड करनी है। अपना जो प्लान है उस पर स्ट्रिक्ट रहना है और उस प्लान के अकॉर्डिंग ही ट्रेडिंग करनी है, ठीक है ना। जब तक आप अपना प्लान बना के ट्रेडिंग करना स्टार्ट नहीं करोगे और उसको एटलीस्ट 6 महीने तक वेरीफाइड नहीं करोगे कि कितने दिन आप सही गए, कितने दिन गलत गए, अगर आप सही जा रहे हो तो कितना प्रॉफिट आपको मिल रहा है, गलत जा रहे हो कितना लॉस हो रहा है, तब तक आप अपना रिस्क रिवार्ड रेशो बना ही नहीं पाओगे। और जब तक आप रिस्क रिवार्ड रेशो बना ही नहीं पाओगे तो ट्रेडिंग क्या करोगे। खाक पता लगा एक दिन 10 रुपये कमा लिए या 1000 रुपये कमा लिए या 5000 रुपये कमा लिए, अगले दिन 50,000 का लॉस कर दिया।
समझ रहे हो? तो आपको हमेशा अपना रिस्क रिवार्ड रेशो मेंटेन करना है और ये चीज़ क्लियरली तब हो आती है समझ में जब आपका प्लान, आपकी प्रोबेबिलिटी आपको ये बताती है कि भैया मेरा सक्सेस रेट कितना है, 30% है, 40% है। अगर 40% पे है तो मैं कितना प्रॉफिट कमा रहा हूँ, 30% है तो मैं कितना प्रॉफिट कमा रहा हूँ, अगर मुझे लॉस हो रहा है तो कितना लॉस हो रहा है। देखिए, हर किसी को ये चीज़ पता होती है कि मार्केट में एक इंट्राडे में जो लॉस की जो लिमिट होती है हर कोई जानता है, लेकिन फिर भी हमें उस लिमिट से ज़्यादा का लॉस हो जाता है because of unplanned trading. अगर आप प्लानिंग के साथ नहीं करोगे तो आप हमेशा धोखा खाओगे। अब समझते हैं हमारा मार्केट का व्यू कैसा रह सकता है Monday के दिन। सबसे पहले 17,900 की पुट, 19.5 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। क्लियरली दिख रहा है कि पुट राइटर अभी भी स्ट्रॉन्ग है और वो ईजिली मार्केट को होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। 18,000 की बात करते हैं, 20 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। 17,800 की बात करते हैं तो 36 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। कॉल साइड पे जाते हैं तो 20 लाख का ओपन इंटरेस्ट 17,800 पे है, 17,900 पे 35 लाख का है, 18,000 पे 53 लाख का है। यानी क्लियरली पता लग रहा है 17,800 के नीचे अगर निफ्टी ट्रेड करना स्टार्ट होगा तो ही यहाँ पे एक थोड़ी सी टेंशन वाली बात है, 60-70 पॉइंट फर्दर गिर सकता है। बट जब तक 17,800 के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो ईजिली मार्केट 18,000 को टच कर सकता है। यहाँ पे ये क्लियरली दिख रहा है ऑप्शन चेन में। सेम चीज़ मैंने आपको चार्ट पे बताई है कि अगर निफ्टी के चार्ट की बात करते हैं तो देखो सेम लेवल्स हैं आपके पास, ठीक है। 17,900 के ऊपर अगर ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आप बाय करके काम कर सकते हो। टारगेट आपका पहला 17,950, दूसरा 18,000 होगा। थोड़ा स्लोली जा सकता है मार्केट यहाँ पे, एग्रेसिवली नहीं जाएगा, थोड़ा स्लो जाएगा यहाँ पे, तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा अपनी प्रॉफिटेबिलिटी आने में। स्टॉप लॉस आप आज के डे लो का लगा सकते हो, 17,820 का या 17,800 का स्टॉप लॉस लगा के कामकाज कर सकते हो। ये चीज़ आप यहाँ पे समझ लीजिए। ऊपर की तरफ एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट तभी है कि जब 17,950 के ऊपर निफ्टी टिक जाता है। अगर 950 के ऊपर टिक गया, 5-10 मिनट इसने कामकाज कर लिया तो फिर आपको 18,000 इंस्टेंटली आता हुआ दिखाई देगा, हो सकता है 18,100 तक भी चला जाए। ये चीज़ आप यहाँ पे निफ्टी के अंदर समझ लीजिए। अगर हम बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो देख लेते हैं बैंक निफ्टी। देखो ये एक ट्रेंड लाइन थी जिसको मैं कल फॉलो अप कर रहा था, तो इस ट्रेंड लाइन पे मार्केट ने, बैंक निफ्टी ने पहले सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद इसने बाउंस बैक दिखाया और बाउंस बैक के बाद इसने दोबारा इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया और अराउंड 11:40 के बाद इसने पूरा साइडवेज मूव दिखाया है। आप देख सकते हो यहाँ पे, अगर ये डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं आपको ये देख सकते हो आप, ये तो सिंपल सी चीज़ है। अगर Monday के ट्रेडिंग सेशन में ये इस चैनल के अंदर खुल के जिस साइड भी मूव करता है, अप साइड डाउन साइड, उस साइड आप ट्रेड कर सकते हो। 200 पॉइंट का आपको टारगेट मिल सकता है, यानी 37,707 के नीचे, 700 के नीचे निकलता है तो फिर आपको 37,500 टारगेट मिल सकता है। ऊपर निकलता है तो वही 38,150 या 38,200 तक भी मिल सकता है। इमीडिएट बेसिस का टारगेट जो होगा वो 38,000 होगा। 38,000 के ऊपर जाता है तो फिर एक नया लाइफ टाइम हाई यानी 18,113, 114 का आपको टारगेट यहाँ पे मिल सकता है बैंक निफ्टी के अंदर। तो आपको ये चीज़ पे नज़र रखनी है ये लेवल पे। अगर डे चार्ट पे देखें तो एक अच्छा मूवमेंट के बाद एक पूरा कंसोलिडेशन हुआ है मार्केट में, तो आपको ये दिखेगा कि यहाँ पे दो एग्जैक्टली सेम टाइप की कैंडल बनी है। देखो यहाँ पे भी बनी है, यहाँ पे भी बनी है। तो एक अगर ब्रेकआउट आता है यहाँ पे तो फिर एक स्ट्रॉन्ग कैंडल ऊपर की तरफ बन सकती है। तो 15 मिनट पे भी आपको चार्ट पे क्लियरली दिख रहा है कंसोलिडेशन यहाँ पे होता हुआ। तो आपको नज़र यही रखनी है कि 38,000 के ऊपर अगर मार्केट नीचे से स्विंग करके ऊपर जाता है तो फिर आपको डेफिनेटली बाय करके काम करना है। इसके ऊपर खुले नहीं, सीधा नीचे से स्विंग करके ऊपर जाता है तो आप बाय करके काम करिए। 38,300, 38,500 तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं, क्योंकि आज कंसोलिडेशन हुआ है। अगर Monday को भी कंसोलिडेशन होता है तो सेम व्यू ट्यूसडे का भी रहेगा हमारे लिए। यहाँ पे ये चीज़ समझ लीजिए। ग्लोबल मार्केट की बात कर लेते हैं तो डाउ फ्यूचर देख लेते हैं एक बार कैसा कामकाज कर रहा है। देखो 129 पॉइंट नीचे कामकाज कर रहा है। जाहिर सी बात है कि 3 दिन का एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड का बाउंस बैक का मूवमेंट के बाद इसने आज ये रेड कैंडल बना रहा है। अगर इंडेसेस फ्यूचर्स की बात करते हैं यहाँ पे तो देखें नैस्डैक भी करीब 100 पॉइंट नीचे कामकाज कर रहा है, 17,833 पे निफ्टी ट्रेड कर रहा है। तो यूरोपियन मार्केट देखा जाए तो थोड़े से नेगेटिव ही कामकाज कर रहे हैं, तो ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं है यहाँ पे। क्लियरली जो हमारे पास क्यूज़ आएंगे वो थोड़े से फ्लैट से आएंगे हमारे पास Monday के ट्रेडिंग सेशन में, तो हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। हम जैसे पॉजिटिविटी के साथ कामकाज कर रहे हैं उसी के बेसिस पे ही हमें अपनी ट्रेडिंग प्लान करनी चाहिए। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय।